अपने को आप अनम्यूट कर लीजिएगा। हम्म, जैसा अभी मैंने बताया आपको कि Unit2 का यह टॉपिक है और लास्ट टॉपिक है, बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है, बलबन, बलबन की उपलब्धियाँ या achievement of Balban as a ruler of delhi sultanate, है ना, एक सुल्तान के रूप में बलबन की उपलब्धियाँ। इसके अंतर्गत जो तीन पार्ट क्वेश्चन बनते हैं, ये बलबन का राजत्व सिद्धांत, किंगशिप थियरी, बलबन की उत्तरी पश्चिमी सीमांत नीति या मंगोल नीति, यानी बलबन की नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर पॉलिसी और बंगो मंगोल पॉलिसी, एंड नेक्स्ट जो है आपका बनता है बलबन की रक्त और लौह की नीति या बलबन की blood and iron policy also. लेकिन ये सभी क्वेश्चन के आंसर उसकी उपलब्धियों में ही शामिल होते हैं। इसलिए जो प्रश्न पूछा जाएगा उसी के अकॉर्डिंग आप उतना ही इसको डिटेल लिखेंगी, बाकी के हिस्से को आपको नहीं लिखना होगा, इतना ध्यान रखना होगा। तो हम लोग आज डिस्कस करेंगे बलबन के राजत्व सिद्धांत के बारे में, ठीक है। Balban's theory of kingship, it was, it is very interesting topic, है ना। ये बहुत ही मज़ेदार है और इसमें आपको बहुत अच्छा लगेगा सुनेंगी तो, और याद भी हो जाएगा। जैसा कि लास्ट टाइम हम लोगों ने डिस्कस की, इल्तुतमिश ने ग्रुप ऑफ फोर्टी स्लेव्स बनाया था और चालीस गुलामों का एक दल बनाया था, और उस दल में, उस दल ने इल्तुतमिश की डेथ होने के बाद से एक बड़ी ही महत्वपूर्ण भूमिका कह सकते हैं कि शासन सत्ता को अपने हाथों में केंद्रित करने की कोशिश की थी। और इसी का परिणाम था कि रजिया जैसी योग्य महिला भी इन तुर्क अमीरों के जाल में फंस गई थी और उसकी हत्या हो गई और उसकी डेथ हो गई, जिसके कारण <clears throat> एक योग्य प्रशासिका का अंत हो गया। बट हम लोग ये देखते हैं कि रजिया की डेथ होने के बाद से पूरी की पूरी शासन सत्ता जो थी वह इन्हीं तुर्क, ये जो चालीस गुलामों का जो दल था अमीरों का, इनके ही प्रभाव में आ गई थी। उसको हम लोग ये देख रहे हैं कि रजिया की डेथ होने के बाद से Muizzuddin Bahram Shah, I have already discussed कि मुइजुद्दीन बहराम शाह को एतगिन के सहयोग से, अल्तुनिया के सहयोग से अमीरों ने दिल्ली का सुल्तान बना दिया था, रजिया को कैद कर लिया था। बट बहराम शाह मात्र दो साल शासन कर पाया था। He was created a new post of Naib Mamlikat and he appointed to Ikhtiyaruddin as a Naib Mamlikat, है ना, in his in his administration. अपने प्रशासन में उसने नायब मामलिकात का पद क्रिएट किया और उस पर इख्तियारुद्दीन एतगिन को जरूर नियुक्त किया था। बट जब उसने ये देखा कि ये हमारे ऊपर प्रभाव जमाना चाहता है, तो उसने उसकी हत्या कर दी। इसके बाद जो है, हत्या के बाद से अमीरों ने बहराम शाह को हटाने की कोशिश करी और बहराम शाह की हत्या कर दी, जिसका परिणाम हुआ कि मात्र दो साल उसने शासन किया, 1240 से लेकर के 1242। उसके बाद हम देखते हैं कि अलाउद्दीन मसूद शाह, है ना, नेक्स्ट आपका बादशाह बनता है, सुल्तान बनता है। एंड उसका जो टाइम है वो 1242 से लेकर के 1246, यानी 1242 फ्रॉम 1242 टू 4 1246, है ना, एटी उसका टाइम पीरियड रहता है। मात्र चार वर्ष ही वो शासन कर पाता है, उसकी भी सत्ता पूरी तरह से इन तुर्क अमीरों के हाथों में केंद्रित रहती है। और इसके बाद मसूद शाह के बाद Balban, he was the member of group of forty slaves. Balban जो है चालीस गुलामों के दल का एक मेंबर था और मसूद शाह की हत्या करा दी और उसने नासिरुद्दीन महमूद शाह को सुल्तान बनाया। और नासिरुद्दीन महमूद शाह का जो शासनकाल था वह बारह सौ छियालीस फोर्टी सिक्स से लेकर के बारह सौ पैंसठ यानी कि सिक्सटी फाइव तक था। ये उसका टाइम पीरियड था। ये जानकारी के लिए आपको शेयर कर रहा हूँ, इसको आपको ध्यान रहे, है ना। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि इल्तुतमिश की डेथ होने के बाद से रजिया मात रुकनुद्दीन फिरोज शाह, है ना, कुछ दिन शासन किया। उसके बाद रजिया चार वर्ष तक शासन कर पाई। उसके बाद से बहराम शाह दो साल शासन कर पाया, अलाउद्दीन मसूद शाह चार साल शासन कर पाया और नासिरुद्दीन महमूद ने ट्वेंटी इयर्स लगभग लगभग अप्रॉक्स उसने शासन किया। लेकिन उसके बारे में एक बड़ा दिलचस्प वाकया है कि मसूद शाह की हत्या बलबन ने करी थी and Balban was the member of a group of forty slaves, है ना। और बलबन ने नासिरुद्दीन महमूद शाह को सत्ता पर बिठाया था। इसलिए नासिरुद्दीन महमूद शाह ने बलबन को पूरी सत्ता सौंप दिया था। जैसा कि इसामी है या मिन्हाजुस सिराज है, जिन्होंने फुतूह सलातीन या तबकात नासरी लिखी है, उनका एक कहना है कि बलबन या अमीरों की इच्छा के विरुद्ध नासिरुद्दीन महमूद शाह न तो खांस सकता था, न तो हंस सकता था, न तो चल सकता था, न तो हिल सकता था, न तो डुल सकता था। मतलब इतना ज़्यादा उसने अपने आप को इनके सामने सरेंडर कर दिया था, क्योंकि उसका ये मानना था कि जिन बादशाहों ने अमीरों का, तुर्क अमीरों का विरोध किया, उनका हर्ष क्या हुआ वह देख चुका था। इसलिए उसने अपनी पूरी शासन सत्ता को बलबन के हाथों में केंद्रित कर दिया था। And he appointed to Balban as a नायब मामलिकात।
नायब मामलिकात के बारे में हमने आपको बताया कि नायब मामलिकात जो है क्रिएटेड जो किया गया था बाई बहराम शाह, और यह बादशाह के बाद सबसे महत्वपूर्ण पद होता था और एक तरीके से बादशाह की अनुपस्थिति में इसके द्वारा जो है शासन सत्ता का संचालन किया जाता था। तो नासिरुद्दीन महमूद के समय में जो नायब मामलिकात बना वह Balvan बना था और उसने पूरी शासन सत्ता अपने हाथों में केंद्रित कर ली थी। उसी के आदेश से सारे सर्कुलर जारी होते थे, इश्तहार जारी होते थे, ऑर्डर जारी होते थे, सीमाओं पर आक्रमण किए जाते थे, साम्राज्य की सुरक्षा की जाती थी, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म किया जाता, ऑल टाइप्स के जो भी एक प्रशासक के द्वारा कार्य किया जा सकता था वह Balvan के द्वारा किया जाता था। और नासिरुद्दीन जो महमूद था, ही वाज नथिंग, है ना, उस, उस वह कुछ भी नहीं था। इसके बाद से उसने जो है Balvan ने अपनी पुत्री का विवाह जो है नासिरुद्दीन महमूद के साथ कर दिया एंड इसके बदले में उसने जो है नासिरुद्दीन महमूद ने उसको उलगू खां की उपाधि दी। वीडियो एंड ऑडियो प्लीज अपने आप म्यूट कर लीजिए, है ना। तो इस तरह से हमें देखते हैं कि Balvan सुल्तान बनने के पहले as a member of group of 40 slaves का, he was the member of a group of 40 slaves and he was experienced as a नायब मामलिकात मोर देन 20 इयर्स, है ना। तो <clears throat> इस तरह से वह 1265 में यानी 1265 में वह दिल्ली का सुल्तान बनता है और महमूद की हत्या करके बनता है। इसके लिए इब्न बतूता से लेकर के के निज़ामी और इशामी, मिन्हाज, ये सभी लोग इस बात को मानते हैं कि Balvan जो है महत्वाकांक्षी था और उसने नासिरुद्दीन महमूद की फाइनली हत्या कर दी अंत में, और शासन सत्ता को बिना किसी प्रतिरोध के उसने बहुत ही आसानी से सत्ता प्राप्त कर ली, क्योंकि उसने आतंक एक तरीके से डेस्पोटिक जो शासन था निरंकुश, उसने उसको जो है किया था नायब मामलिकात के काल में। तो इस प्रकार से Balvan जब सुल्तान बनता है तो उसके पहले जो है, कहने का मेरा आशय है कि सुल्तान की जो पावर था, जो उसका प्रेस्टीज था, जो उसकी पद की जो डिग्निटी थी, ये सब कुछ समाप्त हो चुका था और यह एक प्रकार से किसके हाथों में केंद्रित था? चालीस गुलामों का दल जो था, यानी अमीरों के हाथों में केंद्रित था, जिसको इल्तुतमिश ने गठित किया था। लेकिन इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद ये काफ़ी शक्तिशाली हो गए और सत्ता का संचालन अपने हाथों में केंद्रित करने लगे। यहाँ तक क्लियर?
Yes sir.
हाँ, अब हम देखते हैं कि आपका बलबन जब सुल्तान बनता है, जैसा अभी मैंने डिस्कस किया आपको कि नासिरुद्दीन महमूद की हत्या करने के बाद से बलबन जो है शासक बनता है और उसका जो शासन पीरियड है वह बारह सौ पैंसठ एडी से लेकर के बारह सौ सत्तासी यानी कि 1265 टू 1287 ना एडी, ये बलबन का पीरियड है। और बलबन इस पीरियड में निश्चित रूप से delhi sultanate की खोई हुई जो प्रतिष्ठा थी, जो सीमाओं का विस्तार था, जो आपका प्रशासनिक सुधार था, जो आर्थिक रिक्तता थी, ये सब उसने पूर्ण करने की कोशिश की और उसमें काफ़ी हद तक वह सफल भी रहा। अब बलबन को थोड़ा सा उसकी प्रारंभिक आपको बताएँगे कि बलबन जो है, एक उसका नाम बहाउद्दीन था और वह एक दास था इल्तुतमिश का, और उसने अपनी दासता की योग्यता की बल पर जो है उसने विश्वसनीय बन गया था इल्तुतमिश का। इसके बाद से तुर्कानी चहलगानी का मेंबर भी था। रजिया के समय में अमीर शिकार के पद था, नासिरुद्दीन महमूद के समय में उसने नायब मामलिकात के रूप में शासन किया था। इसलिए कहने का मतलब ये है कि सुल्तान बनने के पहले उसको तमाम प्रशासनिक पदों का अनुभव था और राज्य की जो भी पॉलिटिकल कंडीशन थी उससे वह पूरी तरह से विज्ञ था, जानकार था, है ना। तो इसलिए जब वह शासन सत्ता प्राप्त करता है तो शासन सत्ता प्राप्त करने के बाद उसके शासन की जो ऑब्जेक्टिव होता है, उद्देश्य होता है कि वह होता है कि सुल्तान की जो पावर है, जो प्रतिष्ठा है, जो प्रेस्टीज है, जो डिग्निटी है, उसको रीइस्टैब्लिश करना, उसको पुनर्स्थापित करना, ठीक है। और इसके लिए वह सबसे पहला काम करता है, वह राजत्व सिद्धांत को डिफाइन करता है और कहता है राजत्व का मतलब होता है किंगशिप थियरी, यानी कि शासन करने का नियम कि इस तरीके से शासन किया जाएगा, और इस शासन पद्धति के अनुसार ही राज्य में शासन होगा और शासन को लोगों को मानना होगा। तो बलबन का राजत्व सिद्धांत ये था कि Balban was the first Muslim ruler who describe the theory of kingship. Balban delhi sultanate का पहला सुल्तान था जिसने राजत्व सिद्धांत को व्याख्यायित किया, परिभाषित किया, उसका वर्णन किया, है ना। वह स्वयं को पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधि मानता था, यानी representative of God on earth, जिसको हम लोग बोलते हैं नियामते खुदाई, है ना। पृथ्वी पर अल्लाह का प्रतिनिधि, पृथ्वी पर अल्लाह, अल्लाह का प्रतिनिधि या ईश्वर का प्रतिनिधि, ठीक है। पृथ्वी पर अल्लाह का या ईश्वर का प्रतिनिधि मानता था, नियामते खुदाई। जिल्ले इलाही यानी कि shadow of God on earth, पृथ्वी पर ईश्वर का बिंब, प्रतिबिंब, है ना। तो इस तरह से बलबन ने स्वयं को पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधि कहा, पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिबिंब कहा, ईश्वर की छाया कहा। और उसने स्वयं को ये कहा कि यह पद जो है सुल्तान का एक विशेष पद है जिसे ईश्वर की, अ, विशेष कृपा होती है जिसके ऊपर, उसी को ईश्वर प्रदान करता है जिसके अंदर योग्यता होती है। बलबन कहता था कि मैं सुल्तान के योग्य हूँ, मेरे अंदर सभी प्रकार की योग्यता है, इसलिए ईश्वर की कृपा दृष्टि मुझे ब्लेसिंग्स प्राप्त हुई है, इसलिए मैं शासन करने के योग्य हुआ हूँ। इसलिए मेरे द्वारा दिए गए प्रत्येक कार्य की, आदेश की, शब्द की अक्षरशः पालन करना होगा। यानी कि मेरे ऑर्डर का, मेरे सर्कुलर का, मेरे आदेश का साम्राज्य की जनता को, साम्राज्य के अमीरों को, उलमाओं को उसकी आज्ञा का पालन करना होगा। और जो भी इस, उस आदेश की अवहेलना करेगा या उसकी आज्ञा को नहीं मानेगा, उसके खिलाफ जो है दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। दंडात्मक कार्रवाई का मतलब उसके अंदर उसको जो है हत्या की, मृत्युदंड की सजा उसको प्रदान की जाएगी। वह अपने आप को कहता है कि मैं जो हूँ, मैं स्वयं नहीं कह रहा हूँ, बल्कि मेरे अंदर जो है ईश्वर की जो, जो प्रकाश है, जो किरण है, जो रेज है, वह जो सन सूर्य को बड़ा ही महत्वपूर्ण माना गया है मुस्लिम धर्म में भी, और उसको तो सन जो सूर्य की जो किरण है उसकी जो किरण मेरी अंतरात्मा में डायरेक्ट एंट्री करती है, इस मेरे अंतरात्मा मेरे हृदय में डायरेक्ट प्रवेश करती है, इसलिए मैं जो कुछ भी कहता हूँ वह मैं नहीं कहता हूँ बल्कि ईश्वर के आदेशानुसार कार्य निर्देश करता हूँ। इसलिए मेरे आदेश की, मेरे कार्य की, मेरे सर्कुलर की हर राज्य की जनता को, अमीर को, उलमा को पालन करना होगा। अगर वह ऐसा नहीं करेंगे तो उन्हें मृत्युदंड की या कठोर से कठोर सजा प्रदान करी जाएगी। ठीक है, तो <clears throat> इसलिए बलबन राजत्व के दैवीय सिद्धांत इसको बोलते हैं, में विश्वास करता था। He believed in divine theory और it was based on Persian model. यह जो है आपके फारस के राजत्व सिद्धांत पर उसका पूरा यह मॉडल आधारित था, जहाँ की डिवाइन थियरी को बड़ा ही महत्व दिया गया है। यानी कि ईश्वर जो राजा है वह ईश्वर का आशीर्वाद है, प्रतिनिधि है, और ईश्वर के प्रतिनिधि होने के नाते राज्य की प्रजा को, अमीर को, उलमा को उसके विरोध करने का कोई भी हक नहीं है। ठीक है, अब प्रश्न ये उठता है कि बलबन ने इस प्रकार के दैवीय राजत्व सिद्धांत को क्यों अपने साम्राज्य में लागू करना चाहता था, क्यों अपनाया था? इस बारे में के ए निजामी एंड मोहम्मद हबीब, जिन्होंने ये कहा है कि <clears throat> बलबन जो है अपराध बोध से ग्रसित था, क्योंकि उसने हत्या करके जो है सत्ता को प्राप्त किया था, इसलिए वह मलिकों और अमीरों के कानों में जोर जोर से यह चिल्ला चिल्ला करके कहना कि राजत्व तो एक दैवीय संस्था है और मुझे जो यह सत्ता प्राप्त हुई है वह किसी हत्यारे या, या विष भरे प्याले के बल पर नहीं, वह किसी हत, वह <clears throat> ये मुझे यह जो सत्ता प्राप्त हुई है वह अ, <clears throat> किसी विष भरे प्याले या कटार यानी तलवार के बल पर नहीं, बल्कि मुझे ईश्वर की कृपा से यह प्राप्त हुई है। Balban through his theory of kingship endeavored to prove that he had not taken the throne by the noised cup or by the dagger of the murdered, है ना। तो ये बात बलबन कहता है कि मुझे यह जो सत्ता प्राप्त हुई है वह किसी, अ, निजामी कहते हैं कि बल, बल कि, जो है Balban के अंदर अपराध बोध था और हीन भावना से यह ग्रसित था, उसके द्वारा जो मलिकों और अमीरों के कानों में जोर जोर से यह चिल्ला करके कहना कि राजत्व एक दैवी संस्था है, मुझे यह जो सत्ता प्राप्त हुई है वह किसी हत्यारे या विष भरे प्याल या कटार के बल पर नहीं है, बल्कि ईश्वर की कृपा से प्राप्त हुई है। इसलिए इसके इस इसका एकमात्र कॉन्सेप्ट या उद्देश्य यही था कि उसके मस्तक पर जो कलंक, हत्या का जो कलंक लगा हुआ था वह उसे धो डाले और अपने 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 पद को जनता के सामने ईश्वरीय रूप प्रदान कर दे। ठीक है। जबकि मोहम्मद हबीबुल्ला मोहम्मद हबीबुल्ला लिखते हैं कि जो है बलबन ऐसा करने के पीछे बलबन का उद्देश्य था कि अपनी जो जो उसकी डिग्निटी थी जो सुल्तान की, उसको वैधानिक, उसको लीगल जो है स्वरूप देना। ऐसा करने के पीछे सिर्फ उसका उद्देश्य यही था क्योंकि वह एक दास था और मिन्हाजुस सिराज या बर्नी ने कहीं भी अपनी पुस्तक में उसको दासता से मुक्त होने का वर्णन नहीं किया है, इसलिए वह दास रहते हुए सुल्तान नहीं बन सकता था, इसलिए अपने आप को उसने दास की जगह जो है राजत सिद्धांत ईश्वर का प्रतिनिधि मान लिया और स्वयं को फरसा अफरा फारस के अफरासियाब वंशज से कनेक्ट किया और ये कहा कि मैं ईश्वर का पृथ्वी पर प्रतिनिधि हूँ, मैं पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिबिंब हूँ, छाया हूँ। इसके पीछे उसका उद्देश्य यही था, यानी कि जो राजत्व का जो दैवीय सिद्धांत उसने जो साम्राज्य में लागू किया, विश्वास किया, उसको एक्सप्लेन किया, डिस्क्राइब किया, इसके पीछे सिर्फ इसका उद्देश्य यही था कि वह अपने पद को वैधानिक स्वरूप देना चाहता था। जबकि सम हिस्टोरियंस जो है रिटन अबाउट it कि जो पावर था, जो प्रेस्टीज था और जो सत्ता थी वह एक तरीके से समाप्त हो चुकी थी। और जैसा कि हम लोगों ने देखा भी था, देखा भी कि कैसे जो है इल्तुतमिश की डेथ होने के बाद से पूरी की पूरी सत्ता अमीरों और जो है उनके हाथों में चली गई थी। पूरी की पूरी सत्ता जो है उनके हाथों में चली गई थी। इसलिए वह उनके शासन को क्या करना चाहता था, पुनः री एस्टैब्लिश करना चाहता था। He always tried to enhance the power and prestige of crown. उसने हमेशा से ही जो है क्राउन की जो ताज की जो सत प्रतिष्ठा थी, जो पावर था, उसको स्थापित करने की कोशिश करी।
कारण चाहे जो भी हो, लेकिन इतना ज़रूर है, निश्चित है कि बलबन के शासक बनने के पहले और इल्तुतमिश के बाद जो पूरी सत्ता थी वह अमीरों के हाथों में, उलमाओं के हाथों में केंद्रित थी। और जो है बलबन एक प्रकार से he was already member of the group of forty slaves and uh, he worked uh, various administrative posts before uh, uh, assume the title of Sultan. सुल्तान बन की उपाधि धारण करने के पहले वह विभिन्न प्रशासनिक पदों पर कार्य भी कर चुका था। एज ए अमीर शिकार, एज ए अमीर आखुर, एज ए नायब मामलिकात। इसलिए वह ये अच्छी तरह से जान रहा था कि जो अमीर क्लास है, जो उल्मा क्लास है, इनकी पावर को, इनकी शक्ति को बिना कुचले हुए, बिना दबाए हुए एक सुल्तान की प्रतिष्ठा को नहीं स्थापित किया जा सकता है। क्राउन की प्रतिष्ठा को, पावर को, शक्ति को, सम्मान को नहीं स्थापित किया जा सकता है। इसलिए उसने राजत्व के सिद्धांत को परिभाषित किया। यह बिल्कुल ही सही है। अन्य जो तथ्य हैं, तर्क है, वो हिस्सा जरूर हो सकते हैं, लेकिन यह यह तथ्य बिल्कुल सत्य है कि उसने इस सिद्धांत के माध्यम से स्वयं की प्रतिष्ठा को, सुल्तान की प्रतिष्ठा को, सम्मान को स्थापित करना चाहता था। अब वह जो बातें करता है, जो डिफरेंट डिफरेंट बातें करता है, उसके बारे में जो जानकारी राजत्व सिद्धांत की जो व्याख्या करता है, उसकी जानकारी जियाउद्दीन बर्नी की वसीयत ना, नामा वसीयतनामा से प्राप्त होती है, जिसमें वह अपने पुत्रों को विशेष प्रकार से वक्तव्य देता है और कहता है कि राजा सुल्तान का जो पद है वह विशेष है और इसलिए जो है उसका सम्मान किया जाना चाहिए, ऐसा व्यवहार किया जाना चाहिए कि जनता उसके प्रत्येक शब्द कार्य की जो है एक तरीके से अनुकरण करे। वो वह आगे ये भी कहता है कि राजत्व जो है निरंकुशता का शारीरिक रूप है, यानी कि kingship is the embodiment of uh, embodiment of despotic despotism है ना। राजत्व जो है निरंकुशता का शारीरिक रूप है, यानी कि निरंकुश शासन, डिस्पोटिक शासन होना जरूरी है, लोगों के अंदर भय और आतंक कायम होना जरूरी है, डिस्टेंस जरूरी है, लोग उसके शासन का कद्र करे, राजा के पद की, राजा की गरिमा की जो है कद्र करे, और तभी संभव है जब निरंकुश शासन किया जाए। साथ ही वह यह भी कहता है कि राजा की जो विशेष कृपा प्राप्त हुई है वह एक आइडियल जो रूल है शासन करने का उसके कारण प्राप्त हुई है। इसलिए राजा पर, प्रजा पर शासन करने को एक मामूली और महत्वहीन कार्य मत समझो। यह एक अत्यंत ही महत्वपूर्ण कार्य है जिसे पूरी तन्मयता के साथ, पूरे हृदयशीलता के साथ, पूरी ज़िम्मेदारी के साथ, रिस्पॉन्सिबिलिटीज के साथ इसे पूरा किया जाना चाहिए। <clears throat> यह जो उपदेश देता है बलबन, ये हमें दिखाई पड़ता है। इसके बाद हम लोग ये देखते हैं कि इसको एक एक करके अगर हम डिफाइन करते हैं तो ये पाते हैं कि <clears throat> जो है Balvan जो है सबसे पहले तो कहता है कि इन अपने इन कार्यों से उसने क्या किया कि राजत्व को निरंकुश एक एक निरंकुश शक्ति बना दिया और जनता को न तो उससे बात करने का राइट था, सामान्य जनता से वह जो जनसाधारण जनता से वह नफरत करता था, निम्न कुल के व्यक्तियों से घृणा करता था और कुलीन और कुलीन जो इलीट क्लास था और जो नॉन इलीट क्लास था उसके बीच डिफरेंस पर बल देता था, है ना। और वो कहता था कि जब when I जो है जब मैं किसी निम्न कुल के व्यक्ति को देखता हूँ तो मेरे मेरे शरीर की जो नाड़ी है, जो वेन्स है, वह अत्यंत ही क्रोधित हो जाती है, है ना। वह स्पष्टता वह स्पष्ट तौर पे कहता है कि my veins begin to agitate when I behold low born people. जब मैं किसी निम्न कुल के व्यक्ति को देखता हूं तो मेरे शरीर की प्रत्येक नाड़ी जो है वह क्रोध <coughs> क्रोध से जल उठती है। इसी तरह से वह जो है अपने आप को सीधे सीधे मैंने बोला कि जो है उसको उसके साथ दरबार में कोई भी वजीर को छोड़ करके और दो खलीफा के वंशजों को छोड़कर कोई भी उससे बात नहीं कर सकता था, कोई हंस नहीं सकता था, है ना, केवल इन्हीं को परमिशन थी, है ना। तो <clears throat> यह ये ऐसा कहा जाता था कि बाल Balban always maintain an external dignity, है ना। उसने हमेशा ही जो बाहरी जो डिग्निटी थी सुल्तान की उसको मेंटेन रखा। And he never laughed or smiled in his court nor he did not permit to anybody to do so. वह उसने हंसने पर रोने पर प्रतिबंध लगा दिया था और न ही किसी को इसकी इजाज़त थी और स्वयं भी वह इसको पालन करता था। He never expressed unusual joy or sorrow, है ना। वह बिना किसी ज़रूरत के अपनी को एक्सप्लेन नहीं करता था, एक्सप्रेस नहीं करता था। और इसके बाद हम ये देखते हैं कि जब भी वह दरबार में जाता था तो उसके साथ जो है काफ़ी दिखावटी मान मर्यादा जो कह सकते हैं ना कि एक सुल्तान जैसे कहते हैं, कैसे आपको मालूम चलता है जब सड़क पे कोई वीआईपी जाता है तो ये वीआईपी आदमी चल रहा है और एक सामान्य आदमी चल रहा है ना? तो कार रोक दी जाती है, सड़क जाम रोक दिया जाता है, बंद कर दिए जाते हैं और वीआईपी गाड़ियाँ गुजरती हैं सायरन की आवाज़ लेते हुए, है ना? तो आपकी, आपको पता चले कि बहुत कोई विशेष व्यक्ति जा रहा है। ठीक उसी तरह से बलबन इन सब चीज़ों में बड़ा विश्वास करता था और जब वह सुल्तान जो है दरबार से बाहर जब जाता था अपने उसमें घर से बाहर जो है दरबार से जाता था, राजमहल में जाता था तो उसके साथ जो है लंबी लंबी तलवार लिए हुए बॉडी बिल्डर वाले जो सेनापति थे, वह साथ में चलते थे, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह जो है वह कह करके आवाज़ दे करके चलते थे, गूंजता था। Whenever the Sultan went outside the place, they marched with him shouting Bismillah, Bismillah, है ना? तो ये बलबन के अंदर दिखावटीपना था और इस यही नहीं उसने अपने जो ग्रैंड ग्रैंड सन्स थे उनका भी नाम फारस के जो उच्च कोटि के जो सुल्तान थे उनके नाम पर कैकुबाद क्यूमर्स है ना कैखुसरो रखा हुआ था। तो ये एक बलबन की विशेष बात थी। उसने जो दूसरी बात उसने ये कहा कि जब कोई उसे अभी हमने ज़िक्र किया है आपसे कि बलबन जो है किसी को भी बलबन से बात करने की इजाज़त नहीं थी, न तो कोई हंस सकता था, न तो बोल सकता था। इसका वाकया एक बार ये घटित होता है कि एक दिल्ली का जो कोई व्यापारी था, वह बलबन से पैसा दे करके मिलने की बात करता है। तो उसके बारे में भी बलबन लिखता है कि बलबन के ये लिखा जाता है कि एक बार उसने कहा कि हम बलबन से मिलना चाहते हैं और इसके बदले में हम संपत्ति अपना भेंट करना चाहते हैं, लेकिन बलबन ने ऐसा करने से इनकार कर दिया था। बलबन ने स्वयं को अफरासियाब वंशज से, फारस का अफरासियाब जो वंशज था, डायनेस्टी थी, उससे अपने आप को उसने कनेक्ट किया था। तो ये, यह एक प्रकार का बड़ा ही दिखावटी एक बातें उसने सभी महत्वपूर्ण पदों पर जो है जो है उच्च कुलीन वर्ग के लोगों को नियुक्त कर दिया और जैसा भी मैंने बताया कि वह निम्न कुल के व्यक्तियों से नफरत करता था। यह एक प्रकार का उसके अंदर ये भाव था, है कि वह स्वयं दास रह चुका था और ये दिखाता था कि मैं दास नहीं हूँ, मैं फारस के अफरासियाब वंश से संबंधित हूँ, मेरे खानदान, मेरा कुल उससे संबंधित है, इसलिए मैं कुलीन और अकुलीन के बीच विभेद करता हूँ। एक राजा का जो डिग्निटी है उससे हर कोई नहीं मिल सकता, हर कोई नहीं बात कर सकता है, हर कोई उसके आदेश का फरमान को पालन करना होगा, है ना। तो ये चीज़ बलबन ने ये चीज़ दिखाने की कोशिश करी और इसके लिए उसने एक निरंकुशता का प्रतीक था कि उसने एक गुप्तचर जो है, स्पाइस जो है नियुक्त कर रखे थे और ताकि उसकी आदेश की अवहेलना का पालन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, अगर कोई उसकी अवहेलना करता था आदेश का तो उसको उसकी हत्या कर दी जाती थी। और ऐसा वाकया है कि बदायूं के जो जो गवर्नर थे उनकी उसने अवहेलना करने पर उसकी हत्या कर दी थी, जो गुप्तचर थे, है ना। इस तरह इस तरह से हम देखते हैं कि उसने जो है बलबन ने ये कोशिश करी कि जो है वंशावली के महत्व को अभी हमने बताया कि महत्व देता है और इसके लिए उसने स्पष्ट तौर पे कहा कि अब मैं फारस के अफरासियाब वंश से संबंधित हूँ, मैं दास नहीं हूँ। और इसके कारण उसने अपने ग्रैंड सन थे उनका नाम भी उनके नाम पर रख दिया था। तो ये एक बड़ी बात थी। यही नहीं, बलबन ने जो है जो ट्रेडिशंस थी, जो परंपराएं थी, जो फेस्टिवल्स थे, उनको भी उसने जो है भारत में शुरू करने की कोशिश करी। उसने जो है नया जो सिजदा पैबोस की जो परंपरा थी उसको उसने बलबन ने इंट्रोड्यूस्ड किया। He introduced the practice of sijda और प्रोस्ट्रेशन एंड पायबोसा और kissing of the feet of the sultan, है ना। कि मतलब जो है घुटनों को बल बैठ करके आप सिर झुका कर अभिवादन करिए और या फिर सिजदा ये हुआ, पैबोस मतलब पैर के अंगूठे को आप उसको चूसिए। तो ये एक प्रथा थी कि सम्मान दिखाने की बात थी कि जो भी है उसके उसके साथ वह सम्मान करे, है ना। इसके अलावा जो है हम ये देखते हैं कि उसने जो है ये सारी जो चीज़ें थी ये हम लोगों को जो हमने जो आपको बताई, ये ऐसा नहीं था कि बलबन जो है खलीफा के बारे में कुछ नहीं कहता है, वह राजनीति और धर्म के बारे में भी कहता था, कहता है। वो कहता है कि खलीफा की राजनीतिक प्रभुसत्ता को उसने स्वीकार नहीं किया। He did not accepted the political supremacy of Khalifa. And जो है उस, इसके अलावा उसने ये भी कहा कि सेठ बलबन की politics and religions are two different subject. राजनीति और प्रशासन जो है धर्म दो दो अलग अलग विषय हैं और उल्मा जो है और उमरा वर्ग को जो है राजनीति और प्रशासन में हस्तक्षेप करने का अधिकार नहीं है, है ना? या जो अमीर क्लास है, जो उमरा क्लास है, वह हस्तक्षेप नहीं कर सकता था और इसे मैं स्वीकार नहीं करूँगा। इसके अलावा बलबन ने भले ही खलीफा की प्रभुसत्ता को स्वीकार नहीं किया, बट जो है उसने जो है खलीफा का जो नाम है वह जो है इंस्क्राइब किया उसने सिक्कों पर खलीफा का नाम जरूर अंकित कराया था, लेकिन धर्म को दो पृथक विषय मानते हुए उलमा वर्ग को राजनीति में हस्तक्षेप करने से मना कर दिया और उसने कहा कि मैं खुद इस खुदा की नज़र में खुदा की नज़र में अल्लाह का प्रतिनिधि हूँ, नियामत खुदाई हूँ, जिल्ले इलाह हूँ, ईश्वर की प्रतिबिंब हूँ, छाया हूँ, इसलिए मैं खुद आपसे सर्वश्रेष्ठ हूँ और आपको मेरे आदेश का पालन करना होगा। मेरे द्वारा दिए गए जो भी सर्कुलर होंगे, फरमान होंगे, उसको आपको पालन करना होगा। तो इस तरह से इसके अलावा हम लोग ये देखते हैं कि जो है बलबन ने न केवल निरंकुश शासन को ही, अपने डेस्पोटिक रूल को ही केवल शासन का आधार नहीं बनाया, बल्कि उसने न्याय को भी एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान दिया और उसने वह वह स्पष्ट तौर पे कहता है कि हजार बार नमाज अदा करके, थाउजेंड टाइम्स जो है नमाज पढ़ के भी आपको ईश्वर की प्राप्ति नहीं हो सकती है, मोक्ष की प्राप्ति नहीं हो सकती है, लेकिन अगर आप बिना किसी डिस्क्रिमिनेट किए हुए अगर आपने न्याय निष्पक्ष तरीके से किया तो आपको जन्नत नसीब होगी, ईश्वर की ब्लेसिंग प्राप्त होगी। इस स्पष्ट तौर पे अपने बच्चों को अपने राजत्व के माध्यम से मैसेज कन्वे करता है कि जो है केवल राजा राजा को जो सत्ता जो प्राप्त होती है वह ईश्वर की कृपा से प्राप्त होती है, उसके अंदर गुण होता है, लेकिन उसके वह अगर अपनी प्रजा के साथ अन्याय करता है, न्याय नहीं करता है, अन्याय करता है, उसका कल्याण पब्लिक वेलफेयर में काम नहीं करता है, तो क्या होगा? तो उसके खिलाफ जो है ईश्वर की जो कृपा प्राप्त हो रही है वह समाप्त हो जाएगी। इसलिए यह जरूरी है कि ईश्वर की ब्लेसिंग्स पाने के लिए और अपनी सुल्तान की गरिमा को बढ़ाए रखने के लिए यह जरूरी है कि जनता के साथ बिना किसी भेदभाव के न्याय किया जाए। तो इस तरह से बलबन ने एक प्रकार से जो जो पावर था, जो प्रेस्टीज था और जो राजत्व था, एक उसके राजत्व, उसने अपने इस राजत्व के माध्यम से जो शक्ति थी, जो प्रतिष्ठा थी, जो न्याय था और जो ईश्वर था, यानी निरंकुश और न्याय को, ये दोनों जो है ईश्वर शासक और जनता के बीच जो थ्री डायमेंशनल जो रिलेशन था, उसी पर उसने शासन करने की कोशिश करी और उसने शक्ति, प्रतिष्ठा और न्याय, पावर, प्रेस्टीज एंड जस्टिस, है ना, kingship, his kingship theory were based on power, prestige and justice. और जो है यह मूलतः आधारित था फारस के राजत्व सिद्धांत से, है ना। It was based on Persian model और इसी को बलबन ने अपने राजत्व सिद्धांत का आधार बनाया। तो न केवल जो अनुशासन को उसने साम्राज्य में और निरंकुश शासन को साम्राज्य में लागू करने की कोशिश करी, लोगों को खिलाफ दंड देने की प्रथा शुरू करी, बल्कि उसने स्वयं भी उसको इम्प्लीमेंट किया, है ना। जब मंगोल आक्रमण हुआ था और उत्तरी पश्चिमी सीमा पर उसके बड़े पुत्र की डेथ हो गई थी, तो उस वह जो है इसके बावजूद भी वह जो रूटीन जो काम था डेली, वह डेली वह काम कर रहा था, उसमें कहीं भी रुकावट नहीं पैदा हुआ। और वह भले ही वह जब लौट के जाता था रूटीन काम करके, तो वह कमरे में बैठ करके जो है वह रोता था, है ना। जब उसने सुना, he was sitting in the court when the news of the death of his beloved eldest son Muhammad was delivered to him, है ना। But he continued his administrative work without showing even a little sign of sorrow on his forced, है ना। After finishing his duties, when he returned to his bedroom, he wept bitterly for the death of his beloved son. जो मैंने अभी आपको बताया कि कोई भी जब उस जब वह अपने अपने पुत्र की मृत्यु की समाचार सुनता है तो वह दरबार में काम कर रहा होता है, लेकिन थोड़ा भी उसने जो है रोने की या गिला शिकवा व्यक्त करने की, एक्सप्रेस करने की कोशिश नहीं करी। और दैनिक जो रूटीन वर्क था वह रोज की तरह वो उसने निपटाया और आगे भी निपटाया, भले ही लौटने के बाद से वह कमरे में फूट फूट करके रोता था। तो मेरे कहने का आशय सिर्फ ये है कि बलबन ने जो राजत्व सिद्धांत जो बलबन का था, फाइनली हम बताना चाहेंगे कि वह उसकी जो डिवाइन थियरी थी उसमें उसका विश्वास था, स्वयं को ईश्वर का प्रतिनिधि, ईश्वर का प्रतिबिंब बताया और शासन निरंकुश किया, है ना। और निरंकुशता के साथ साथ उसने न्याय को भी अपने शासन का आधार बनाया, प्रतिष्ठा स्थापित की। इसके माध्यम से सुल्तान की जो पावर था, जो प्रतिष्ठा थी, जो गिर गई थी, उसको उसने मेंटेन करने की कोशिश की।
तो इस प्रकार बलबन का राजत्व सिद्धांत जो है निरंकुशता, ईश्वर निरंकुशता का प्रतीक था, जनता के कल्याण पर आधारित था, शक्ति, न्याय और प्रतिष्ठा पर आधारित था और इसके माध्यम से बलबन का एकमात्र उद्देश्य यही था कि सुल्तान की गिरी हुई प्रतिष्ठा को, जो सम्मान है, जो डिग्निटी है, उसको री जो है वो पुनर्स्थापित किया जाए और इसको, इसके आधार पर उसने अपने राज्य में शासन करने की कोशिश की।